नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। हिंदी को लेकर के जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हैं, उन्होंने जो hindi diwas पे बयान दिया था उस पे विवाद बढ़ता ही जा रहा है। दरअसल उन्होंने अच्छे भाव में ये कहा था कि सभी भाषाओं का, सभी संस्कृतियों का सम्मान है, लेकिन एक भाषा ऐसी होनी चाहिए जो देश दुनिया में देश को एक साथ पिरो करके रखे। उन्होंने वो भावना व्यक्त करने की कोशिश की थी जो अधिसंख्य लोग चाहते हैं, जिसकी वजह से जब संविधान बना था और उसे अपनाया गया था तब हिंदी को राजभाषा बनाया गया था और राष्ट्रभाषा की दिशा में कदम बढ़ाया गया था। लेकिन तत्कालिक प्रतिक्रिया क्या हुई कि उस पे जो है, जो A I am I am के नेता हैं असदुद्दीन ओवैसी, वो और एम के स्टालिन जो डी एम के नेता है, दोनों हिंदी के खिलाफ आ खड़े हुए थे और उसको, उसकी आलोचना की थी उनके इस बयान की। अब ये दो दिन हो गया था, विवाद थमता हुआ सा नज़र आ रहा था कि इसी में जो है आ, सुपरस्टार रहे दक्षिण के और अब राजनेता बन चुके Kamal Haasan, वो इस डिस्प्यूट में कूद पड़े हैं। उनका कहना यह है कि कोई, कोई शाह-सुल्तान या सम्राट 1950 में किए गए वादे को नहीं तोड़ सकता। 1950 में जब वो संविधान लागू हुआ था तब वो ये कहना चाहते हैं कि वायदा किया गया था कि हर भाषा हर संस्कृति का सम्मान किया जाएगा, चूँकि भारत विविधताओं वाला देश है, यहाँ पे न जाने कितनी भाषाएं बोलियां हैं, उन सबका सम्मान होगा, लिहाजा आप हिंदी को थोप कैसे सकते हैं। उन्होंने जल्लीकट्टू का उदाहरण दिया कि वो जो प्रदर्शन हुआ था वो तो सिर्फ प्रदर्शन था, एक विरोध प्रदर्शन था, लेकिन यदि भाषा को थोपने की कोशिश की गई तो ऐसा विरोध होगा जिसके बारे में आपने कल्पना नहीं की होगी, सोची भी बात नहीं होगी। इस पे जो है सुब्रमण्यम स्वामी भी कूदे। उन्होंने कहा कि चलो ये बात मान भी लिया, सुब्रमण्यम स्वामी भी साउथ से ही आते हैं, तो पहले ये बताया कि तमिलनाडु में जो वैकल्पिक भाषा के रूप में हिंदी नहीं पढ़ाई जाती है उसका क्या, यानी कि जो ऑप्शन दिया जाता है कि इन भाषाओं में से एक आप चुन लीजिए, उसमें भी हिंदी को नहीं रखा गया है। उस पर उन्होंने सवाल जवाब किया एम के स्टालिन और Kamal Haasan से। तो इस तरह से ये डिस्प्यूट बढ़ता हुआ सा दिख रहा है और ये डिस्प्यूट पहली बार नहीं हो रहा है। सबसे पहले यदि हिंदी का विरोध कहीं से होता है, जब भी हिंदी को एक राष्ट्र की भाषा, राजभाषा से राष्ट्र की भाषा बनाने की बात होती है तो साउथ से होता है, ख़ास तौर से तमिलनाडु से। और ये जिस तरह से बयानबाजी हो रही है, लग रहा है कि अभी ये और थोड़ा सा बढ़ेगा। देखते हैं और इसमें आगे क्या आता है, जो भी आएगा अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।